एक बार सवाल उठता है कि जितने भी घोटाले हुए हैं सब आपके रीजन में हैं, आप लोगों के द्वारा बैठक करके आवास योजना को पास किया गया, इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, बार बार अध्यक्ष जी कहते हैं कि दस करोड़ का घोटाला हुआ है, तो दस करोड़ का घोटाला इस चार आदमी मिलके तो नहीं किया होगा ना। सरकारी पैसे का, पब्लिक पैसे का कोई गबन करता है तो निश्चित रूप से उसको बख्शना नहीं चाहिए कि प्रधानमंत्री आवास में घोटाला हुआ है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Express News में आपके साथ आशुतोष आनंद। बता दें कि आज एक अहम मुद्दे के साथ हम आपके पास आए हैं। वो अहम मुद्दा है गोड्डा जिला नगर परिषद में भ्रष्टाचार। जिस तरीके से बीते दिन पिंकी देवी के जो पति हैं, वार्ड पार्षद पिंकी देवी के जो पति हैं अनिल मेहतर, उन पर और चार लोगों पर केस हुआ है। क्या 10 करोड़ का गबन इन्हीं चार लोगों के द्वारा हुआ है? इन्हीं सारे सवालों को लेकर आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए गोड्डा नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष अजीत कुमार सिंह जी हैं कि बता दें कि बीते कुछ दिनों से ये जिस तरीके से नगर परिषद में हो रहे भ्रष्टाचार पर आवाज़ उठा रहे हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से जिस तरीके से अपनी बातों को रख रहे हैं, उन्हीं सारे मुद्दाओं पर बात करेंगे, क्योंकि इनसे बेहतर नगर परिषद को कोई नहीं जान सकता है। नमस्कार सर।
जी धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल सर कि पिंकी देवी पर, माफ कीजिएगा, पिंकी देवी के पति पर जो भ्रष्टाचार का आरोप लगा है और चार लोगों पर जो केस हुआ है और 10 करोड़ का गबन की जो बात हो रही है, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए आशुतोष जी, यह तो तय है कि प्रधानमंत्री आवास में घोटाला हुआ है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। लेकिन जिस तरह जो ये, जिस एफआईआर की चर्चा आप कर रहे हैं, जिस तरह अ, हमारे सम्मानित अध्यक्ष जी द्वारा कुछ लोगों को टारगेट करके और प्रशासन पर दबाव डाल करके कुछ लोगों को टारगेट करके जो यह एफआईआर कराया गया, यह गलत है। हमारा यह कहना है, मानना है कि गलती जो करे, गलती आप करें, हम करें, चाहे कोई भी करे, वह और सरकारी पैसे का, पब्लिक पैसे का कोई गबन करता है तो निश्चित रूप से उसको बख्शना नहीं चाहिए। तो इस संदर्भ में हम कहना चाहेंगे और जिला प्रशासन से भी हम कहना चाहेंगे, पुलिस प्रशासन से भी हम कहना चाहेंगे कि इस घोटाले का ये जो एफआईआर हुआ है, इसमें विस्तृत जांच करें आप। जांच करने के बाद ही आगे कोई कार्रवाई करें, यह हम कहेंगे। बिल्कुल घोटाला हुआ है, गड़बड़ी हुई है, इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता है। तो इस संदर्भ में निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। और आप देखिए कि पहले तो गलती उनकी है जो गलत लोगों की अनुशंसा करते हैं, अनुशंसा गलत लोगों का नहीं करना, गल, गलती तो गलतियाँ वहीं से शुरू हो जाती है। तो पहले तो वहाँ ऐसे लोगों को मतलब पकड़ना चाहिए कि कैसे किन किन लोगों ने गलत लोगों का अनुशंसा किया है, तो और कैसे उसका पेमेंट हुआ, गलत लोगों का कैसे पेमेंट हुआ।
एक सवाल उठता है, <clears throat> आप नगर परिषद अध्यक्ष रह चुके हैं, आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से जानते होंगे। हम मान के चलते हैं कि हमने प्रधानमंत्री का आवास योजना में सारे डॉक्यूमेंट्स गलत दिए, सारा कुछ गलत दिया, हमारे गलत देने से क्या हमको प्रधानमंत्री आवास योजना मिल जाएगा?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। इसका तो विस्तृत रूप से जांच होनी चाहिए, स्थल निरीक्षण होना चाहिए, वेरिफिकेशन होना चाहिए, जो आवेदन है उसका प्रॉपर वेरिफिकेशन होना चाहिए।
अगर फिर उसके बाद प्रधानमंत्री आवास योजना मिलता है तो गलती किसकी?
देखिए, गलती तो प्रधानमंत्री जो कार्यालय की गलती है, निश्चित रूप से कार्यालय की गलती है, इसमें कहीं किसी तरह की कोई कोई गड़बड़ी। अब जो लोग इसमें इन्वॉल्व हों, जिनके द्वारा पास किया गया है, जिनके द्वारा अनुशंसा किया गया है और जिनके द्वारा जांच की गई है और जिनके द्वारा भुगतान किया गया है, ये सब तो जांच का विषय है। और जांच का बिल्कुल बिल्कुल जांच का।
सबसे पहला अगर प्रधानमंत्री आवास योजना में अगर सिलसिले बार से अगर हम बात करें तो कैसे पेमेंट होता है, आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, जरा उसको सर आप बताएंगे। सबसे पहला पर क्या होता है,
देखिए देखिए सबसे पहले तो हम यह बताएं कि हम पहले शुरू में ही कह दिए हैं कि जिस तरह से ये एफआईआर हुआ है, जिस तरह प्रशासन पर दबाव डाल करके ये एफआईआर कराया गया, कुछ व्यक्तियों को टारगेट करके एफआईआर कराया गया, यह गलत है। देखिए, इसकी प्रक्रिया है कि आवेदन पर संबंधित जो जनप्रतिनिधि हैं या मतलब जो वार्ड पार्षद हैं, ये लोग मतलब उस पर अनुशंसा करते हैं। अनुशंसा करने के बाद फिर फाइल उसका तैयार होता है और जो संबंधित पदाधिकारी हैं, इससे जो जुड़े हुए आवास को देखने वाले पदाधिकारी हैं, वह जांच करते हैं।
कौन कौन पदाधिकारी होते हैं
इसमें? तो देखिए, इसमें कई पदाधिकारी होते हैं, सिटी मैनेजर होता है और कई कई पदाधिकारी होते हैं। तो ये लोग सब सारे लोग मतलब सो इन लोगों की जवाबदेही है कि जांच करके ही मतलब इसमें कुछ काम करना चाहिए सारे लोगों का। इसमें देखिए, सरकारी पैसे का गबन का मामला है तो यह तो विस्तृत रूप से जांच होनी चाहिए और उसके बाद तब कोई कार्रवाई होनी चाहिए।
जब ऑफिस के सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, अगर जांच होगा तो सब पर केस होनी चाहिए।
देखिए, हम तो इसलिए देखिए किस पर केस होगा किस पर नहीं होगा ये तो हम नहीं कह सकेंगे, लेकिन हमारा यह कहना है कि विस्तृत रूप से जांच होनी चाहिए। और विस्तृत रूप से जांच करने के देखिए, बार बार आप एक बात को आप देखेंगे कि बार बार अध्यक्ष जी कहते हैं कि दस करोड़ का घोटाला हुआ है, तो दस करोड़ का घोटाला ये चार आदमी मिलके तो नहीं किया होगा ना। तो यह तो जांच का विषय है, यह जांच का विषय है और जांच होकर के ही।
और दस दस करोड़ के घोटाले में सिर्फ चार लोगों का नाम क्यों? जब आप दस करोड़ का घोटाला का आरोप लगा रहे हैं तो सिर्फ चार लोगों का नाम क्यों ले रहे हैं? क्या सिर्फ आपको चार ही लोगों का नाम पता है? जब इतने बड़े घोटाला का घोटाले का आप बात करते हैं तो चार लोगों के अलावा चालीस लोगों का आपको नाम भी पता होना चाहिए। तो इससे साफ साफ क्या जाहिर होता है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, आपको तो हम कह ही रहे हैं कि यह तो कुछ व्यक्तियों को कुछ व्यक्तियों को टारगेट करके उनको परेशान करने के ख्याल से, हम निश्चित रूप से कहेंगे कि उनको परेशान करने के ख्याल से प्रशासन पर दबाव डाल करके यह एफआईआर कराया गया, यह गलत है। हम जनप्रतिनिधि का दायित्व होता है कि पब्लिक इशू, पब्लिक के मुद्दों को उठाना और उस, उसकी सुनवाई नहीं होती है तो आप धरना दीजिए, प्रदर्शन कीजिए और यह मनवाने का बहुत तरीका है, यह कीजिए। लेकिन अपने हित के लिए, अपने हित के लिए किसी को परेशान करना और इस तरह का एफआईआर करवाना यह कहीं से भी हमको न्यायोचित प्रतीत नहीं होता है।
दूसरा सवाल एक मेरे जहन में आता है, आज हमें नीड है प्रधानमंत्री आवास योजना की, हमने प्रधानमंत्री आवास योजना ले लिया, उसके बाद क्या हमारे माथे पे ठप्पा लग गया कि आगे पाँच साल में हम तरक्की नहीं करें, उसके ऊपर मकान नहीं बना सकते, ऐसा कुछ है क्या?
देखिए, प्रधानमंत्री योजना जो है, यह योजना ही इसी ऐसे लोगों के लिए है कि जो बेघर जो लोग हैं, जिनके सर पे छत नहीं है, जिनका खपड़े का मकान है, जिसका चदरे का मकान है, जो प्लास्टिक दे के रह रहा है, ऐसे लोगों को आवास आपको मुहैया कराना यह सरकार का दायित्व है, नगर परिषद का दायित्व है। तो यह तो हम लोग उन्नति तरक्की उसको आवास दिए, वह रोजी रोटी कमाएगा, उस पर अगर दुमहला मकान बनता है, तीन महला अपने पैसे से बनाता है, जिसको कोई कल छत नहीं था और आज उसको छत सरकार छत दी और मेहनत करके दुमहला तीन महला बनाया तो और खुशी की बात होनी चाहिए, उस पर एफआईआर नहीं होना चाहिए।
वही तो कह रहे हैं कि अगर ठीक है, मानते हैं हम गरीब हैं, आज गरीब हैं तो हो सकता है कि कल भी हम गरीब ही रहे, ऐसा तो कहीं लिखा नहीं है।
नहीं नहीं कहीं
हो सकता है कि आज हम पाँच हजार रुपया पर मंथ कमा रहे हैं, कल मेरा किस्मत चमक गया, पचास लाख रुपया पर मंथ कमाने लगे, तो क्या हम उसके ऊपर मकान नहीं बना सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, वही तो हम कह रहे थे आपसे कि मतलब आज कल हम गरीब थे, कल हमारे सर के ऊपर छप्पर नहीं था, छत नहीं था, प्लास्टिक नहीं था, तो कल सरकार महसूस की कि ऐसे आदमी को छत मिलना चाहिए, तो छत हमको प्रधानमंत्री आवास के योजना के अंतर्गत आवास दिया गया। और कल हम अपने मेहनत से, कल अपने तरक्की से, कल हमारे घर के बच्चे कुछ उच्च शिक्षा प्राप्त करके अच्छा अच्छे सर्विस में गए और उन्होंने उसी के ऊपर मकान बनाया, तो कहीं से भी गलत नहीं है। और देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना यह एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है, बहुत ही ऐसा योजना या सरकार की बहुत महत्वाकांक्षी योजना है। इसमें तो निश्चित रूप से गरीबों को मिलना चाहिए, इसमें किसी तरह का घोटाला नहीं होना चाहिए।
कई बार सवाल उठता है कि जितने भी घोटाले हुए हैं सब आपके रीजन में हैं, आप लोगों के द्वारा बैठक करके आवास योजना को पास किया गया, इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, ऐसा देखिए, ऐसा कहीं बैठक करके पास करने की बात मतलब से नहीं आती है, होती है। वो तो उसका जो है अनुशंसा लोग करते हैं, जांच होती है, जांच पड़ताल होती है, और जो जैसा मतलब सो उचित समझते हैं, जो लोग जांच पदाधिकारी होते हैं वह फाइल बढ़ाते हैं, फिर इसके बाद पेमेंट होता है। इसमें मतलब सो कहीं किसी तरह का ही नहीं है। इसमें जो गड़बड़ी हुई है तो निश्चित रूप से आ, कुछ लोगों द्वारा गड़बड़ी की गई है, आ, उसको अनुशंसा अच्छे लोगों को, जो जो गरीब लोग हैं उनकी अनुशंसा होनी चाहिए। और अगर आ, कुछ जो अर्हता नहीं धारित करते हैं, तो गलत लोगों ने आवेदन दे दिया है, गलत उसका अनुशंसा किया गया है, तो इसकी विस्तृत जांच करने के बाद ही मतलब जो उसको।
कुछ लोग ऐसे भी नगर परिषद में हैं जो कि पारा शिक्षक हैं, शिक्षक हैं, वो कहा जा रहा है कि वो लोग भी नगर परिषद में प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उठाएं। क्या पारा शिक्षक को आवास योजना मिल सकता है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, पढ़ा शिक्षा से मतलब नहीं, मतलब यह है कि जिसके छत, जिसके सर पे छत नहीं है, जिसके अगर पारा शिक्षक है वो किसी वजह से अपने आर्थिक कमजोरी के कर, करते, विपन्नता के चलते वह घर नहीं बना पाता है, उसका घर छप्पर का, फूस का है, खपड़े का है, चदरे का है, प्लास्टिक का है, तो उसको दिया जा सकता है। ऐसा कहीं मतलब ये नहीं था, उसको दिया जा सकता है।
हाल फिलहाल में प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर समाजसेवी बच्चू झा ने भी एक सवाल उठाया कि 2000 आवास योजना जो अभी फिलहाल पास हुए हैं, इसमें से बहुत ऐसे लोग हैं, मतलब कहें तो 50% ऐसे लोग हैं जिनका कि पास नहीं होना चाहिए, उनका पास हुआ। इस विषय पर आप क्या कहेंगे?
हम तो आपको कह ही रहे हैं कि ऐसे लोगों का किसी भी रूप से, देखिए, आप एक गलत आदमी को अगर आवास देते हैं तो एक सही आदमी छूट जाता है। तो आप अगर 2000 आदमी, 2000 आदमी को अगर गलत आदमी का हो गया है, मैं जो, जो अर्हता, जो पात्रता धारण नहीं करता है, जिसको कि पहले से पक्के का मकान है और उसको आप दे रहे हैं, इसका मतलब है कि 2000 गरीब का आप जो है शोषण कर रहे हैं और गरीब को आप इस आप योजना से वंचित कर रहे हैं, तो बहुत गलत बात है।
क्या लगता है कि जिस प्रकार से समाज सेवी हैं और कई लोग हैं प्रधानमंत्री आवास योजना पर आवाज़ उठा रहे हैं, क्या लगता है कि आपको जांच सही तरीके से होगा?
देखिए, पहले भी, पहले भी जांच या चर्चा या बात आई थी आपके जिला विकास में बैठक में, जिला के विकास के बैठक में और डीपीसी के बैठक में जो आया था, पहले भी कई बैठक में इसकी चर्चा हुई थी और जांच भी हुआ था, लेकिन वो, वह जांच उसको संतोषप्रद जांच नहीं कहा जा सकता है।
एक आखिरी सवाल, बीते जब से जितेंद्र कुमार गुड्डू मंडल ने नगर परिषद का कार्यभार संभाला है, आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ये शहर के लोग देख रहे हैं, इसमें हमको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। आप इस बात को खुद देखते हैं, खुद महसूस करते हैं कि कैसे पिछले दिनों शहर की गरिमा गिरी। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन जो भी हो रहा है वो उसको हम उचित बिल्कुल नहीं समझते हैं।
तो देखा आपने, हमारे साथ गोड्डा नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष अजीत सिंह जी थे। से प्रधानमंत्री आवास योजना में घोटाले हो रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है, उन पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रियाएं दिया और इनका साफ-साफ कहना है कि नगर परिषद में बृहद रूप से घोटाला हो रहा है और इसकी जांच होनी चाहिए। जांच के बाद क्या कुछ होता है वो आपके सामने होगा। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Express News.